यह वह से बना के लाएंगे सरिया तो बने का बाहर नहीं हो रही है अब लोहा वाला में थोड़ा नराज था कि साइडा पहले क्यों लगा दिया लेकिन साइड इंजनिर को कहना है कि साइडा लगा दिया है अब लगाने से हो सकता है कि साइडा सीधा ना लग पाए इस किनारे वाले को साइडा बुलते है क्या साइडा उसको बुलते हैं वह किनारे वाटिकल है वो सब साइडा है इस पूरा बांदे में किता देमें यह यह हम लोग कब आज कंप्लीट हुए अगा पूरा ही एगा शीरी वाला चोड़के कि इस वाले को कॉंप्लीट ने के पाद करने के बाद करने के बाद करना को अब करीब करीब हम लोग को जैसे किल बात कर रहे तो फॉर्टी मीटर क्यूब कंक्रीट लग जाएगा शालिस मेटर क्यूब अब यह दबर है यर अब यह दबर है यर अब यह जब आए ते सब अटाटेक वाले अगा यह अगा वह देखने आयोंगे कि हमारी ट्रक यहां आराम से पहुंच सकती है यह नहीं दिन में पहुंच जाएगी आजागी ना नो एंट्री तो है नहीं इधर इस साइड से नर्मली स्थी प्रॉब्लम हो जाती है नो एंट्री की तो इसलिए रात में ढहलाई होती है ट्रक की नो एंट्री रहती है तो यहां यहां इसा कोई प्रॉब्लम नहीं है इरिंग रोड के पास में हैं हम लोग तो इन रोड से सीधे एक अपरोच रोड आयाती है अंदर में 20 और किनारे की जो है 20 mm की है रोड पूश रहते हैं रोड का साइज देख लो कैसे हैं किनारे वाली सब 20 की है वी समय में यह सब 16 mm की है कि वी समय में की रोड है इदर वागे सब 16 अम्य कि अब बेस्मेंट ग्राउन पस्ट प्रोर सेगेंड प्रोर जाना है उसी साफ से इसकोर्समेंट किया है तो अभी आर्किटेक्ट्स ने कहा है है जब मैंने ही उनसे रिक्वेस्ट किया कि यह दो कॉलम यह यह वाला और वह वाला दो कॉलम हटा देंगे इस ट्रोर के लिए तो मेरे ख्यास है बाकी के कॉलम्स को स्ट्रेंथनिंग देगा उपर से बीम से चाहिए जैसे भी और फिर हमारे ग्राउंट फ्रोर में एक किये थे अब यह दोनों कॉलम हटाने की बात हो रही है यह दोनों कि अगया अगया पांच तारी की प्लानिंग है ढलाई की थोड़ा सा आगे यह दोने के रैंप के मेजर्मेंट कन्फीजन है तो कल आर्किटेक्ट आएंगे और थोड़ा सीडी के बारे में भी अधिक छोड़के बाकी जगा पर अगा कि सेंट्रिंग हो जाएगी आज सीडी वाला मेरे का से कल कन्फर्म करने के बाद सीडी और रेम के साइड में तब वो उधर का साइडा वड़ा बांदेंगे यानि कि सेंट्रिंग करेंगे